हेलो दोस्तों, आप सभी को नमस्कार। मेरा नाम Satish Kumar. दोस्तों, आज का टॉपिक तो आप लोग देख ही लिए होंगे कि क्या है कि जब आप कोई काम अच्छा भी कर रहे होते हैं ना तो Mind बता रहा होता है कि ये काम गलत कर रहे हो, गलत कर रहे हो, इस तरह कैसे करो, ऐसे करो। फिर जो है कि Mind जो है कि उसके बाद आप निगेटिव विचार आपको परेशान करने लगता है, आपको चिंता, घबराहट, एंजाइटी परेशान करने लगता है, जिसके कारण से क्या होता है कि आप डिप्रेस मतलब जो है ना, मतलब डर, एक, एक जो है ना डर सा फीलिंग जो अंदर बॉडी सिकुड़न सा लगने लगता है, जो कि आप इसके कारण से आपको चिंता, घबराहट ज़्यादा परेशान करने लगती है। तो ये टॉपिक <clears throat> आज का बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, इसमें हम डीपली बात करेंगे, तो आप लास्ट तक बने रहिएगा, इस वीडियो को देखिएगा, आपको बहुत चीज़ समझने को मिलेगी। ये फोकस कीजिएगा समझने के ऊपर, क्योंकि समझिएगा तब इससे आप बाहर निकल पाएंगे, अगर नहीं समझेंगे फिर तो किस तरह से बाहर निकलेंगे। तो अगर आपने अभी तक मेरा चैनल Satish Kumar के नाम से सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर फोबिया से रिलेटेड, OCD से रिलेटेड, निगेटिव विचार जितने भी आते हैं उससे रिलेटेड, फिर उसके बाद आपको Mind से जो है कि सबकॉन्शियस Mind, Mind से रिलेटेड आपको यहाँ वीडियो मिलेगी। दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं कि जब आप अच्छे काम करते हैं तो फिर भी Mind आपको क्यों जो है कि डरा रहा होता है, क्यों जो है कि आपको गलत साबित कर रहा होता है। लेकिन ये क्यों हो रहा है ना, ये कंडीशनिंग की वजह से हो रही है। Mind का एक कंडीशनिंग हो चुकी है कि आपको बार बार वो चीज़ डर में रहने में, OCD में, फोबिया में, निगेटिव विचार में रह रह करके, रह रह करके कंडीशनिंग पड़ गई है Mind की। एक बार कंडीशनिंग कहाँ पड़ गई, ये सबकॉन्शियस Mind के लेवल पर कंडीशनिंग पड़ गई है। जो आपको डर दिलाता है, कौन दिलाता है, सबकॉन्शियस Mind के तरफ से आपको डर आ रहा होता है, जिसके कारण से प्रेजेंट में तो आप सोच रहे हैं कि ये जो ये हमारे लिए काम करना सही है, फिर भी हम जो है कि हमको क्यों डर लग रहा है, हमको जो है क्यों Mind डरा रहा है। लेकिन आप अगर पास्ट को देखेंगे, अपने बीते हुए समय को देखेंगे तो बहुत दिनों से आप डर रहे हैं और ये जो है कि परेशानी आपके साथ हो रही होगी, जिसके कारण से क्या होता है ना कि आप जो है चिंता, घबराहट, ये सब जो है कि आपको देखिए कितने सालों से, कितने महीनों से आपको पीछे से बीते हुए समय से हो रहे होंगे, जिसके कारण से क्या हो रहा है ना कि एक आदत होती है ना, एक आदत पड़ गई है उसको जो है कि डर दिखाने की। मतलब क्या, जब भी आपको, आपको जो गलत दिखाता है, मतलब क्या Mind गलत दिखाता है, मतलब अच्छों में भी गलत दिखाता है क्या, एक डर दिखाता है कि कुछ गलत होने का डर ही तो दिखाता है, डर ही तो डाउट तो उत्पन्न करता है, डाउट ही उत्पन्न करता है, तब तो आप जो है कि आपको चिंता, घबराहट, परेशानी होने लगती है, जिसके कारण से आप कहते हैं अच्छे भी काम कर रहे हैं तो Mind हमें गलत दिखा रहा है। यही चीज़ तो है दोस्तों।
कि क्या हो रहा है, कि डाउट उत्पन्न कर रहा है, वो आपको डर दिखा रहा है, फियर दिखा रहा है, तब तो आपको डर लग रहा है ना। अगर फियर ही ना हो तो क्या आपको जो है कि उस काम से जब अच्छो काम जो आप आप जो अच्छे से कर लेंगे। मतलब मेन मुद्दा क्या है कि आपको डर दिखा रहा है दोस्तों, जिसके कारण से क्या हो रहा है कि आपको चिंता, घबराहट, परेशानी जो है कि उत्पन्न होते रहती है। अब क्या करना है कि देखिए, अच्छे और गलत का थोड़ा डिफिनेशन हम सही करते हैं, ठीक। हम लोग माइंड में जिस चीज़ को अच्छा अच्छा मानते हैं या गलत मानते हैं, दोनों का डिफिनेशन थोड़ा समझिए क्या होता है। जिस चीज़ को आप जो हैं कि जिस चीज़, कोई भी चीज़ है, जिस चीज़ को आप अच्छा मानते हैं तो वो अच्छा होता है, जिस चीज़ को आप बुरा मान रहे होते हैं बुरा होता है। माइंड के लेवल पर कोई चीज़ भी अच्छा और बुरा नहीं है। माइंड के लेवल पर क्या है कि जो चीज़ जैसी है वैसी है। आपने क्या मान रखा है, आपने उस चीज़ को क्या वैल्यू दे रखे हैं, जिसके कारण से जो है कि ये आपका सबकॉन्शियस माइंड, आपका माइंड जो है कि उसको सच मान रहा है। आप कोई चीज़ है, मान लेते हैं कि किसी को जो है, मान लेते हैं लाल कलर का कपड़ा पसंद है, किसी को जो है कि पीला कलर का कपड़ा पसंद है, किसी को जो है कि हरा कलर का कपड़ा पसंद है। आपने क्या मान रखा, सब तो है कपड़ा, लेकिन आपने क्या मान रखा है। आपने मान रखा है कि लाल कपड़ा मेरे लिए अच्छा है, कोई मान रखा है ब्लू कलर के लिए अच्छा है, कोई मान रहा है हरा कलर के लिए अच्छा है। तो सबके मानने के ऊपर डिपेंडेंट पड़ता है कि आप जो है कि माइंड में क्या मान रखे हैं। कोई मान लेता है हम हरा कपड़ा पहनते हैं तो अच्छे देखने में लगते हैं, कोई मान लेता है कि जो है कि हरा कपड़ा पहनते हैं तो हमें हमारा काम अच्छा होता है। तो ये है मानने के ऊपर। अच्छा मतलब क्या होता है कि जो माइंड के लेवल पर आप मान रखे हैं वो वो चीज़ अच्छा है। ऐसा नहीं कि जो चीज़ आप माइंड के लेवल पर जो है कि बुरा मान रहे हैं तो वो चीज़ जो है कि आपको बुरा लगता है। इसीलिए जो है कि ये चीज़ देखिए कि हमने क्या मान रखे हैं, अच्छा का क्या डिफिनेशन मान रखे हैं। मान लेते हैं जैसे कपड़ा के एग्जाम्पल लिए, कपड़ा तो कपड़ा है ना, हरा रहे ब्लू रहे, मतलब एक टी शर्ट है, ठीक, मान लेते हैं एक टी शर्ट है, या हरा हो या ब्लू हो, है तो क्या वो कपड़ा ही है ना। आपने जो है कि एक लेबल जो लगाए कि रेड अच्छा है, ब्लू अच्छा है, या रेड रेड अच्छा है ब्लू अच्छा नहीं है, ऐसा मान लेते हैं, ठीक, कि आपने ऐसा लेबल लगाते हैं इसलिए तो वहीं तो फंस जाते हैं ना। जो चीज़ रियलिटी को देखते नहीं है ना, क्या चीज़ रियलिटी है, उस चीज़ में जो है कि आपके लिए आप जो है कि मान लेते हैं कि जिनको ग्रीन कलर का टी शर्ट पसंद है और जो है कि को ब्लू को पसंद नहीं है, दोनों को अगर एक को ग्रीन दे दिया जाए, जिसको जिसको दोनों चूज कौन करेंगे, आपको जो अच्छा लगेगा वही तो चूज करते हैं ना। इसलिए अच्छा और गलत का डिफिनेशन अपने माइंड में लेवल पर जो है कि ठीक करना होगा, क्योंकि यहाँ पर OCD में मानसिक समस्या में क्या होता है ना, डर दिखा रहा होता है, जो डर डर के कारण से जो है ना चिंता घबराहट उत्पन्न होती है। तो इस जो आपको क्या करना है कि सबसे पहले समझना है कि जो मानसिक समस्या होती है ना, अच्छा गलत का डिफिनेशन आपको समझ में आ गया होगा कि हमने जैसा जो चीज़ मान रखे वो हैबिट बन गया हुआ, उस हैबिट से आपको बाहर निकलना है दोस्तों। कि अभी आपको जो है कॉन्शियस लेवल पे जो है कि आपको जो काम कर रहे हो अच्छा लग रहा है, लेकिन आपके सबकॉन्शियस लेवल पर वो डाउट उत्पन्न करता है, वो चिंता घबराहट परेशानी जो है कि उत्पन्न करता है, जो कि OCD का विचार है, जो कि OCD का थॉट है। अब यहाँ पर चेंजेज करने की ज़रूरी है। आपको क्या चेंजेज करने हैं, आप समझ गए क्यों हो रहा है कि आपको जो है कि डाउट क्यों हो रहा था। डाउट इसलिए होता है कि Mind आपको डर दिखाता है और आप Mind के लेवल पे जो चीज़ होता है इमेजेज बनती है। Mind हर एक चीज़ को इमेजेज को सच मानती है। जैसे कि आप मान लिए कि आपको जैसे ही विचार आया कि ये काम कर रहे हैं, कोई काम कर रहे हैं जिसको जो काम आपको अच्छा लगा, Mind उसी काम को तुरंत कहेगा कि ये काम करेगा तो ये हो जाएगा। आप, आप अब आप क्या हुआ, Mind जैसे लाया विचार को आप डरने लगते हैं। आपने क्या करते हैं कि Mind के विचार को सच मानने लगते हैं, जिसके कारण से आपको ये विचार आपको परेशानी करने लगती है, परेशान है, आपको परेशान में डाल देती है। तो इसी कारण से आपको ये समझना है कि हम अच्छे काम करते हैं तो हमारे OCD के कारण से, OCD बीमारी के कारण से हमें ये विचार हावी हो जाते हैं हमारे ऊपर, और हमें ये जो है कि Mind हमको सच दिखाने लगता है, जो कि सच है नहीं, जो आपको लग रहा है कि सच है लेकिन ऑटोमेटिक में वो सच नहीं है दोस्तों। ये आपको समझना पड़ेगा कि जो हमें विचार, डर, चिंता, परेशानी दिखा रहे हैं, लेकिन वो, वो चीज़ सच नहीं है। वो हमारे OCD एक ब्रेन का जो है कि नेगेटिव विचार में रहने के कारण से एक हैबिट बन गई हुई है, जिसके कारण से वो विचार आपको परेशानी में, आपको परेशानी डाल देती है, आपको जो चिंता घबराहट होने लगती है, तो जिसके कारण से आप डर जाते हैं। जो अच्छा काम भी करते हैं तो आपको बुरा फील होने लगता है। तो आपको समझ में आया होगा कि अच्छा क्यों जो है कि हमें दिखाती है, क्योंकि एक हैबिट पड़ चुकी है जो कि सबकॉन्शियस Mind के लेवल पर, और आपका कॉन्शियस Mind जो अभी जो काम अच्छा भी कर रहे हैं तो उस पर भी आपको डाउट दिलाता है, जिसके कारण से आप डरने लगते हैं। जबकि ऐसा, ऐसा कुछ नहीं, जबकि वो, वो क्या कर रहा है, उसका एक हैबिट बन गया डर दिखाने का, इसलिए आप डरते रहते हैं। तो आपको समझ में आया होगा ये वीडियो में कि आपको कैसे जो है कि ये, ये आपको डराता है, क्यों डराता है, ये चीज़ क्लियर हो गया। अब इससे बाहर निकलने का क्या कारण क्या है? अगर कोई काम आपको, आपको अच्छा, अच्छा लग रहा है तो इस Mind जो विचार लाते हैं ना उसको मत मानिए, उसको जो है कि सच मत मानिए, क्योंकि Mind जो है कि आपको एक बीमारी के रूप में वो चीज़ दिखा रहा है ना, उस बात को सच नहीं मानना पड़ेगा। उसके लिए उसको जो है कि इग्नोर करना पड़ेगा, उसको जो है करना पड़ेगा कि नहीं, वो देखिए अभी अब वो हावी हो गया आपके ऊपर। वो क्या करता है ना आपके ऊपर जो है कि जब आपको इतना एंजाइटी घबराहट आपको चालू कर देता है, जब आप अच्छे काम भी कर रहे होते तो वो आपके ऊपर हावी होता है। उसको क्या करना होगा, इग्नोर करना होगा कि ठीक है देखते हैं क्या हो जाता है। ये वर्ड यूज करके ठीक है देखते हैं क्या हो जाता है, हम अच्छे काम कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है, हमारा बीमारी के कारण से हमें ये विचार परेशान कर रहा है। तो देखेंगे धीरे धीरे आप इससे बाहर नहीं, बाहर निकलने प्रैक्टिस करना होगा। थोड़ी एंजाइटी आएगी लेकिन उसको जो है सहन करके वो आपके लिए अच्छे होंगे। आपको जो है कि जब आप उससे धीरे धीरे करेंगे देखेंगे कुछ होता ही नहीं, तो धीरे धीरे आपके अंदर लाइफ में चेंजेज आने लगेंगे और आप देखेंगे कि ये विचार से आप बाहर निकल जाएंगे दोस्तों। तो आशा करते हैं कि ये वीडियो हम बहुत ही महत्वपूर्ण लगा होगा। चाहे तो हमसे बात भी कर सकते हैं और ये काउंसलिंग के माध्यम से जो है कि बहुत अच्छी तरह से ये चीज़ आप इससे बाहर निकल सकते हैं। तो थैंक यू फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो आप हमें कमेंट करके बताइए। Thank you friends, wish you wealth, be happy.